Hello everyone, thanks for watching your favourite YouTube channel IELTS Plaza. Welcome back in another video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईडीपी के बारे में। बच्चों को कुछ प्रॉब्लम आ रही है जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। काफ़ी बच्चों को ये प्रॉब्लम आई है। उससे पहले मैं आपको कहना चाहता हूं, अगर आप में से कोई भी बच्चा पहली बार हमारे चैनल पर आया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि जो मॉर्निंग के टाइम हमारा जो चैनल लिसनिंग अपलोड करता है वो रियल एग्जाम की लिसनिंग होती है। अगर आप उस लिसनिंग की प्रैक्टिस करोगे तो आपका स्कोर रियल एग्जाम में भी काफ़ी अच्छा आ सकता है। तो आपने लिसनिंग की प्रैक्टिस घर में आकर तो करनी ही होती है, तो जो लिसनिंग चैनल पर अपलोड होती है उसकी प्रैक्टिस जरूर किया करो, क्योंकि सेम लेवल की लिसनिंग आपको एग्जाम में देखने को मिलनी है। और, और भी काफ़ी बेनिफिट है चैनल को सब्सक्राइब करने की, हर एक टाइप का मटीरियल भी आपको जहाँ पर ही मिल जाएगा। तो फिर स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। जिन बच्चों ने 24 दिसंबर को अपना IELTS का एग्जाम दिया था, कुछ दिन पहले उनका रिजल्ट आउट हुआ है, बट सभी बच्चों को अपना रिजल्ट नहीं मिला। जिन बच्चों को अपना रिजल्ट नहीं मिला उनको आईडीपी ने एक मैसेज सेंड किया है। मैसेज में ये लिखा है कि due to technical issue there will be slight delay in the release of your paper based IELTS results dated 24 December 2022, your results will be available by 11 Jan 2023। बल्कि जिन बच्चों ने 24 दिसंबर को अपना IELTS का एग्जाम दिया था उनका जो रिजल्ट है उनमें से कुछ बच्चों का डिले हो चुका है। इससे पहले भी जिस एग्जाम का रिजल्ट आया था यानी कि 17 दिसंबर 2022, उस एग्जाम का रिजल्ट भी कुछ बच्चों का डिले हुआ था। मतलब कि पहले तो बच्चे अपना IELTS का एग्जाम देते हैं, उसके बाद वो 13 डेज वेट करते हैं कि मेरा रिजल्ट आज आ जाएगा। जब मॉर्निंग के टाइम वो अपने रिजल्ट की वेट कर रहे होते हैं, उसी टाइम आईडीपी की तरफ से उनको एक मैसेज आता है कि आपका जो रिजल्ट है वो डिले हो चुका है, अब आपको इतने दिन और वेट करना पड़ेगा। ये जो है टोटली बच्चे के साथ इनजस्टिस है, क्योंकि एक तो बच्चा एग्जाम देकर काफ़ी डरा होता है, रिजल्ट की वेट कर रहा होता है, बट उसको रिजल्ट टाइम पर मिलता ही नहीं। जहां पर बच्चे की कोई भी गलती नहीं है, उसने अपनी जो फुल फीस है वो टाइम पर पे की है, आईडीपी को दी है। अब जो आईडीपी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर उसने बच्चे को बच्चे से फुल फीस ली है तो अपना स्टाफ हायर करे अच्छे तरीके से, बच्चे को एग्जाम देने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए, बच्चे को उसका जो रिजल्ट है वो टाइम पर मिल सके। बट ऐसा आईडीपी नहीं कर पा रही। एक एग्जाम का अगर रिजल्ट डिले होता है, मान लेते हैं कि कोई इशू आ सकता है, कोई जो फेस्टिवल सीजन आ सकता है उसकी वजह से रिजल्ट डिले हो गया, बट जहां पर रिपीटेडली दो एग्जाम का जो रिजल्ट है वो डिले हुआ है, अब हम ये भी निगलेक्ट नहीं कर सकते कि जो आने वाले एग्जाम है उनका भी रिजल्ट डिले हो सकता है, क्योंकि कह तो कुछ भी नहीं सकते, क्योंकि आईडीपी की मोनोपोली है, अकेले हैं, कोई कहने वाला नहीं है, उनका कोई भी कॉम्पिटिटर नहीं है, उनको किसी का भी डर नहीं है, अपने मन की करते हैं, बच्चों के साथ जो भी उनको सही लगता है वो करते हैं, आपको ये पता ही है। तो आपने कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपका आईडीपी के इस एक्शन पर क्या सोचना है, ठीक है। और जिन बच्चों का रिजल्ट डिले हुआ है तो वो भी कमेंट कर देना। तो आगे चलकर मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ कि आपको काफ़ी अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाया जा सके, लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग के रिलेटेड आपका हम अब जो हमारा मेन फोकस है आपका एग्जाम क्लियर करवाने पर रहेगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और थैंक यू सो मच इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।